हेलो बच्चों, नमस्कार। हिंदी कक्षा में आप सबका स्वागत है। बच्चों, हमने स्वराक्षरों को कंप्लीट किया है, है ना बच्चों? अब हम सीखने जा रहे हैं व्यंजन। बच्चों, व्यंजन को कॉन्सोनेंट्स कहते हैं। ठीक है बच्चों, व्यंजन में कुल मिलाकर सैंतीस वर्ण होते हैं। कितने वर्ण होते हैं बच्चों? सैंतीस, मतलब थर्टी सेवन कॉन्सोनेंट्स। ठीक है बच्चों, तो आज की कक्षा में हम सीखने जा रहे हैं क वर्ग के व्यंजन। बच्चों, व्यंजन में पांच वर्ग के वर्ण है, जैसे कि क वर्ग, च वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग। आज हम सीखने जा रहे हैं क वर्ग के व्यंजन। यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए ये है का वर्ग के व्यंजन। बच्चों, का वर्ग के व्यंजन में पांच वर्ण होते हैं। ठीक है बच्चों, का को मिलाकर पांच वर्ण होते हैं, जैसे क, ख, ग, घ, अंग। अगर का को छोड़ा तो कितने वर्ण बच गए? चार। तो का को मिलाया तो कितने हो गए? पांच। है ना बच्चों, इसे कहते हैं क वर्ग के व्यंजन। तो आज हम सीखेंगे का वर्ग के व्यंजन को। ठीक है बच्चों, अभी शुरू करें हम। बच्चों, आज का पहला व्यंजनाक्षर है क। ये क्या है बच्चों? क। यहाँ पर क अक्षर दिया गया है, आप एरोस को फॉलो कीजिए, का को पूर्ण कीजिएगा। ठीक है बच्चों, यहाँ पर एरोस दिखाया गया है, आप एरोस को फॉलो करके क अक्षर को लिखना सीखिएगा। ठीक है, तो हम सबसे पहले क अक्षर के अंदर रंग को भरेंगे। बच्चों, यह है क वर्ण। हमने क वर्ण के अंदर रंग को भर दिया है। अब यह वर्ण कंप्लीट हो चुका है। ठीक है बच्चों, तो यह क्या है? यह है क वर्ण। का से क्या बनता है? क से कबूतर। क्या बनता है बच्चों का से? क से कबूतर। यहाँ पर चित्र में देखिए, कबूतर का चित्र है, आप देख रहे हैं ना, यह क्या है? क से कबूतर। कबूतर का मतलब होता है पिजन। आप देख रहे हैं ना, क से कबूतर, कबूतर माने पिजन। हमारा अगला वर्ण है ख। क्या है बच्चों ये? ख। अभी हम ख वर्ण को लिखना सीखेंगे। बच्चों, कर्सर को आप ध्यान से देखिएगा। यह देखिए, यह लिखने में बहुत आसान है बच्चों, ठीक है। एरोस को फॉलो कीजिएगा। यह कौन सा वर्ण है? यह है ख, के एच ए ख। पहले वर्ण को हमने कैसे पढ़ा? ख, के ए क। ठीक है बच्चों, जब भी आप किसी भी वर्ण का उच्चारण करोगे तो सही तरीके से उच्चारण कीजिएगा। तो यह हमारा कौन सा वर्ण है? यह है ख वर्ण। ठीक है, अभी हम ख अक्षर के अंदर रंग को भरेंगे। ठीक है बच्चों, यह देखिए बच्चों, हमारा ख वर्ण कंप्लीट हो चुका है। यह क्या है बच्चों? ये कौन सा वर्ण है? यह है ख वर्ण। हमने पहले कौन सा लिखा था? हमने पहले क वर्ण को लिखा था। देखिए, यह है क और यह है ख। ख से क्या बनता है? ख से खरगोश। यह देखिए, चित्र में खरगोश है, आपने देखा ना। ख से क्या बनता है? ख से खरगोश। खरगोश माने रैबिट। एक बार रिवाइज करें। क, ये कौन सा वर्ण है बच्चों? क, के ये क। क से कबूतर, क से कबूतर, कबूतर माने पिजन। ख से खरगोश। क्या है बच्चों? ख से खरगोश, खरगोश माने रैबिट। अब आगे बच्चों, हमारा अगला वर्ण है ग। क्या है बच्चों? ग, जी ए ग। यहाँ पर गा अक्षर को दिया गया है बिंदुवन द्वारा। बच्चों, जैसे कि मैंने पहले ही कहा था, एरोस को फॉलो कीजिए, आपको वर्णों को लिखना बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले हम गा वर्ण के अंदर रंग को भरेंगे।
बच्चों, जब भी आप वर्णों को लिखते हो तो उनका उच्चारण बार बार कीजिएगा, इससे आपको अच्छे से याद हो जाएगा और लिखना भी आ जाएगा। ठीक है बच्चों, ये है ग वर्ण। हमने ग वर्ण के अंदर रंग को भर दिया है। ठीक है बच्चों, यह कौन सा अक्षर है? यह है ग। जी ए ग। गा से क्या बनता है? गा से गधा। गा से क्या बनता है बच्चों? गधा। यहाँ देखिए, गधे का चित्र है। यह कौन सा जानवर है बच्चों? यह है गधा। ठीक है बच्चों, गा से क्या बनता है? गा से गधा। गधा माने डोंकी। हमारा अगला अक्षर है घ अक्षर। ये कौन सा अक्षर है? यह है ग। ग वर्ण। और ये कौन सा है? घ वर्ण। ठीक है बच्चों, घ वर्ण। अभी हम घ अक्षर के अंदर रंग को भरेंगे। बच्चों, सबसे पहले आप कर्सर को देखिए, घा को कैसे लिखते हैं। यहाँ पर एरोस दिए गए हैं, आप एरोस को फॉलो कीजिएगा। ये कौन सा अक्षर है? यह है घ, जी एच ए घ। अभी हम घ अक्षर के अंदर रंग को भरेंगे। बच्चों, ये कौन सा वर्ण है? यह है घ वर्ण। घ, जी एच ए घ। आप भी इसी प्रकार से बोलकर लिखिएगा। जो भी वर्ण आप लिखोगे तो बोलकर लिखिएगा, जिससे आपको अच्छे से याद हो जाएगा। ठीक है बच्चों, यह है घ वर्ण। हमने घ वर्ण के अंदर रंग को भर दिया है। ठीक है बच्चों, जब भी आप रंग भरोगे तो बार बार वर्णों का उच्चारण कीजिएगा, इससे आपको याद हो जाएगा। तो बच्चों, घ से क्या बनता है? घ से घर। क्या है बच्चों ये? घर। घ से घर। यहाँ पर घ अक्षर के अंदर हमने रंग को भर दिया है, है ना बच्चों? घ से क्या बनता है? घ से घर। घर माने हाउस। एक बार रिवाइज करें हम। ग से गधा। क्या है बच्चों? ग से गधा। गधा माने डोंकी। घ से घर। घर माने हाउस। ग से गधा। गधा माने डोंकी। घ से घर। घर माने हाउस। अभी आगे बच्चों, हमारा का वर्ग का अंतिम अक्षर है अंगा। क्या है बच्चों ये? अंगा। यह देखिए, इस वर्ण को क्या कहते हैं? अंग। अंगा से कोई भी शब्द नहीं बनता है बच्चों, ठीक है? इसे बिंदी की तरह अक्षर के ऊपर जोड़कर शब्द बनाया जाता है, जिससे उस शब्द की आवाज़ बदल जाती है, जैसे अंगूर, अंडा, अंक, अंगूर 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 माने ग्रेप्स, अंडा अंडा माने एन एग, अंक अंक माने न्यूमेरल। यहाँ पर अंग वर्ण को दिया गया है। हम सबसे पहले इसको लिखना सीखेंगे, ठीक है बच्चों? ये लिखने में बहुत आसान है, देखिए, है ना? लिखने में बहुत आसान है और पढ़ने में भी बहुत आसान है। यह क्या है? यह है अंग। क्या है बच्चों? अंग। अभी हम अंग वर्ण के अंदर रंग को भरेंगे। आप बार बार बोलकर लिखिएगा, इससे आपको अच्छे से याद रहेगा, ठीक है? अभी हम बिंदी के अंदर रंग को भरेंगे। ये क्या है बच्चों? ये है अंग। ये क्या है? यह है अंग। अच्छे से प्रोनाउंस कीजिएगा। क्या है ये? यह है अंग। अंग से कोई भी शब्द नहीं बनता है। इसे बिंदी की तरह अक्षर के ऊपर जोड़कर शब्द बनाया जाता है, जैसे अंगूर, अंडा, अंख। अंगूर, अंडा, अंख। अब आगे बच्चों, यहाँ पर अन्य शब्द है, अभी हम उनका अभ्यास करेंगे। आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क वर्ग व्यंजन है। का को मिलाकर पाँच वर्ण होते हैं बच्चों, जैसे क, ख, ग, घ, अंगा। क्या है ये? क, ख, ग, घ, अंग।
क, ख, ग, घ, अंग। यह है क वर्ग के व्यंजन। क्या है ये? यह है क वर्ग के व्यंजन। अभी हम इनसे बने शब्दों को पढ़ेंगे। क से कमल। का से क्या होता है? क से कमल। ख से खत। ग से गमला। घ से घड़ी। अंग से खाली। बजाओ ताली। क से कमल। कमल मीन्स लोटस। ख से खत। खत मीन्स लेटर। ग से गमला। गमला मीन्स फ्लावर पॉट। घ से घड़ी। घड़ी मीन्स क्लॉक। अंग से खाली, बजाओ ताली। बच्चों, ये थे क वर्ग के व्यंजन। ठीक है बच्चों, क्या है ये? क वर्ग के व्यंजन। बच्चों, हमने आज क वर्ग के व्यंजन को सीखा है। बच्चों, इसे अच्छे से आप याद कीजिएगा। बच्चों, यहीं पे हमारी आज की कक्षा समाप्त होती है। अगली कक्षा में हम फिर से मिलेंगे एक नए पाठ के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।